हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। आज फिर से आपके लिए लेकर के आए हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। किन स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है? वो सारे स्टूडेंट्स जिनके जो है एग्जाम में या जो सिलेबस है उसमें शेयर्स और debentures के बारे में डिस्कशन किया गया है, चाहे वो आपका इन्वेस्टमेंट को लेकर के हो, चाहे वो आपका नॉर्मल अकाउंटिंग को लेकर के हो, वहाँ पर हर जगह ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट नोट लिखने के लिए आ सकता है, बहुत ज़्यादा जो है एग्जाम के नज़रिए से ये आप यहाँ पे अच्छे मार्क्स जो है कवर अप कर सकते हैं, उठा सकते हैं। तो क्या है आज का टॉपिक? आज का टॉपिक है डिबेंचर एंड bonds के बारे में। इन दोनों के बारे में जानेंगे और इनके बीच का डिफरेंस जो है हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ताकि आपको जो है दोनों का अलग-अलग इंडिविजुअल कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हो जाए, एज वेल एज आपको जो है अगर डिफरेंस लिखने को आता है तो कौन कौन से पॉइंट्स आप लिख सकते हैं वो भी क्लैरिटी मिल जाए। सो let's start. देखिए, कंपनी को क्या चाहिए होता है? कंपनी को जब भी अपना बिजनेस ग्रो करना होता है, जैसे जैसे अपनी, अ, कंपनी को जो है अपना बिजनेस चलाना होता है, चाहे कंपनी हो या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई भी एंटरप्राइजेस हो, तो क्या होता है उसको जो है चाहिए होते हैं पैसे। बिना पैसों के कोई भी कंपनी अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगी, अपना बेस्ट नहीं दे पाएगी। तो इसलिए कंपनी को पैसों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। कंपनी पैसे कहाँ कहाँ से उठा सकती है? या तो जो है वो कहीं से लोन ले ले, बैंक से लोन ले ले, या फिर जो है क्या करती है वो इक्विटी मार्केट में ले जो है अपने पास जाती है, सिक्योरिटीज़ बेचती है, शेयर्स निकालती है, इक्विटी शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर्स, और वहाँ से पैसा उठा करके अपने बिजनेस को आगे ग्रो करती है। उनके पास एक और ऑप्शन अवेलेबल होता है जहाँ से वो मार्केट से पैसा उठा सकते हैं, वो होता है debenture and bonds. Debenture and bonds होता क्या है? देखिए, जब एक कंपनी को लोन के तौर पे पैसा चाहिए होता है या ऐसे पैसा चाहिए होता है कि भाई तुम मुझे उधार दे दो, मैं इस पे तुम्हें इंटरेस्ट पे करता रहूँगा, and after some time period, जैसे पाँच साल, दस साल या तीन साल, जो भी टाइम पीरियड होगा, उसके बाद जो है मैं ये पूरा का पूरा अमाउंट तुम्हें वापस कर दूंगा। जैसे, जैसे कि नॉर्मल हम बैंक से जब अ, लोन लेते हैं उस तरीके के फॉर्मेट में होता है। लेकिन बैंक क्या करता है, बैंक हमेशा आपको पैसे नहीं देता, बैंक हमेशा आपको जो है लोन नहीं देता, और बैंक को जब लोन देना होता है तो कोई ना कोई वो आपकी जो है एक तरीके से एसेट अपने पास रखेगा। को-, जैसे कोई कंपनी को अगर लोन लेना है तो वो कहेगा कि भाई तुम्हारे पास, मेरे पास जो रखने के लिए है क्या, जैसे कोई अगर तुम्हारी मशीनरी है, प्लांट्स है, बिल्डिंग है, वो तुम उधार पे रख, जो है मेरे पास सिक्योरिटी पे रख रहे हो तो हम उसके अगेंस्ट तुम्हें लोन दे देंगे। लेकिन किसी किसी कंपनी के पास वो भी नहीं है तो वो मार्केट से जा करके डिबेंचर एंड बॉन्ड इशू करके वहाँ से पैसा उठा सकते हैं, जो कि क्या होता है अनसिक्योर्ड डिबेंचर, जो कि टर्म्ड एज bonds होते हैं, उसको जो है जो अनसिक्योर्ड डिबेंचर है जिस-, जिसके अगेंस्ट में आपको कोई कोलैटरल सिक्योरिटी नहीं रखनी पड़ती, वो आपकी हो जाती है bonds. तो इसीलिए bonds एंड डिबेंचर उन कंपनी का एक रास्ता होता है पैसा मार्केट से उठाने का, जो कि क्या करना चाहते हैं, एज अ कुछ पेमेंट, एज अ लोन उठाना चाहते हैं, एज अ डेप्ट उठाना चाहते हैं। लोन सही शब्द नहीं होगा, डेप्ट एक तरीके से लेना चाहते हैं और मार्केट से लेना चाहते हैं, ना कि बैंक से। तो वहाँ से जो है वो बॉन्ड्स एंड डिबेंचर का रास्ता अपना सकते हैं। बॉन्ड एंड डिबेंचर कुछ नहीं है, बस सिक्योरिटीज़ हैं। जैसे कि आपकी इक्विटी एंड प्रेफरेंस शेयर है, इक्विटी शेयर प्रेफरेंस शेयर, वैसे ही बॉन्ड्स एंड डिबेंचर है। लेकिन बॉन्ड्स एंड डिबेंचर जो है एक तरीके से आप मार्केट से जब पैसा उठाते हो तो ये सिक्योरिटीज़ आप लेकर के आते हो और ये सिक्योरिटी जो है कुछ टाइम पीरियड बाद रिडीम कर लेते हो, तो उसको कहा जाता है बॉन्ड्स एंड डिबेंचर्स। अब बॉन्ड्स और डिबेंचर्स के बारे में थोड़ा सा डिफरेंस देखते हैं। बॉन्ड्स क्या होता है? बॉन्ड्स एक लॉन्ग टर्म डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स होता है। यूजुअली आप देखोगे गवर्नमेंट की जो कंपनीज होती हैं या गवर्नमेंट जो होती है, गवर्नमेंट की अथॉरिटीज़ वाली कंपनीज या जो भी कंपनीज है, वहाँ पे बॉन्ड्स बहुत ज़्यादा इश्यू होते हैं। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को जो है इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा बनाना है तो उनको मार्केट से पैसा उठाना पड़ेगा और टैक्स जो है एक लिमिट टाइम पीरियड के बाद ही आता है। अगर वो सिर्फ टैक्स को देखते रहेंगे ना तो भी वो सब कुछ नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए वो क्या करती है, बॉन्ड इशू कर देती है। उनको लगता है कि भाई इन, जो है इंटरनेशनल मार्केट से पैसा उठाऊंगा तो वहाँ पे मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा, तो इसलिए हम क्या करते हैं, इंडिया में ही जो है बॉन्ड्स इशू कर देते हैं, अपनी ही कंट्री में बॉन्ड्स इशू कर देते हैं। उसके अगेंस्ट जो भी लोग उस बॉन्ड्स को खरीदेंगे उसको इंटरेस्ट दिया जाएगा हर साल छः महीने या जो भी उस टाइम पीरियड में डिसाइड किया जाएगा, और फिर आफ्टर सम टाइम पीरियड हम उनको जो है प्रिंसिपल अमाउंट पैसा जो है वापस कर देंगे। घर की बात घर में रह जाएगी, इंटरनेशनल मार्केट में हम जाने से बच जाएंगे। क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में जब आप लोन लेते हो तो वहाँ पे आपको जो है इंटरेस्ट रेट थोड़ा और ज़्यादा हाई हो जाता है और वहाँ पे आपके डॉलर्स में पेमेंट हो रही है या अदर करेंसी में पेमेंट करनी पड़ती है, तो वहाँ पे करेंसी का रेट भी आपका जो है जो इन्फ्लुएक्ट जो है चेंज होता रहता है। तो इसीलिए आप क्या करते हो कि कोशिश करते हो कि भाई बॉन्ड्स ला करके अपना जो है अपनी ही कंट्री इसमें ले लें। तो वो जो है बॉन्ड्स इशू करती है जो लॉन्ग टर्म डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स होता है कि गवर्नमेंट क्या करती है, ये नहीं सोचती कि भैया हमारी सरकार पाँच साल तक है तो हमें ऐसा लोन चाहिए कि पाँच साल के अंदर जो है ख़त्म करके हम दे दें। नहीं, वो सोचती है चाहे आने वाली सरकारें कोई भी हो, कोई भी, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, हम लोन लेंगे, हम डेप्ट लेंगे या हम जो है बॉन्ड्स इशू करेंगे, वो दस साल या पंद्रह साल का करेंगे। तो इसके पीछे सिर्फ सरकार का हाथ नहीं होता, उसके पीछे पूरी जो कमेटीज़ होती हैं, जो पूरे लोग काम कर रहे होते हैं, चाहे सरकार आए चाहे वो लोग सेम रहते हैं, तो उनका भी डिसीजंस होता है। तो इसलिए बॉन्ड्स जो है लॉन्ग टर्म डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर में जो चेंज करना होता है वो लंबे टाइम पीरियड के लिए होता है। वहीं डिबेंचर क्या होते हैं, शॉर्ट टर्म डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, जहाँ पे कम टाइम पीरियड के लिए आप जो है डेप्ट लेना चाह रहे हो। बॉन्ड्स में they carry lower interest rate compare to debentures. यहाँ पे क्या होता है, बॉन्ड्स में जो है लोअर आपकी जो है इंटरेस्ट रेट होता है कंपेयर टू डिबेंचर। डिबेंचर से अगर आप कंपेयर करोगे तो बॉन्ड्स में हायर आपका इंटरेस्ट रेट है और डिबेंचर में लोअर इंटरेस्ट रेट है। तो यहाँ पे एक चीज़ और है, जहाँ जहाँ गवर्नमेंट को पैसा देने की बात होती है ना, वो कोशिश करते हैं कम से कम रेट रखें। जैसे कि आप बैंक्स में देख लीजिए, कोई भी बैंक उठा लीजिए, एस बी आई वगैरह या कोई भी बैंक उठा लीजिए, पहले कितना अच्छा इंटरेस्ट रेट मिलता था और अब तो जो है अगर आप एफ डी भी करवाने जाओगे तो इतने कम इंटरेस्ट रेट्स आपको मिलते हैं। तो इसलिए जहाँ पे गवर्नमेंट को खुद पेमेंट करनी पड़ती है ना, तो वो जो बहुत कम जो है आपको इंटरेस्ट रेट देती हैं या आपको फ़ायदा देती है। जहाँ पे उनको निकलवाना होता है वो सोचते हैं कितना ज़्यादा हम निकलवा लें। डिबेंचर्स यानी इंटरेस्ट, और मैं ये किसी एक गवर्नमेंट की बात नहीं कर रही, ये सबके साथ होता है। डिबेंचर्स में क्या है, डिबेंचर्स में हायर इंटरेस्ट रेट होते हैं कंपेयर टू your bonds के।
Bonds में they are secured by the collateral और physical asset of the company. Bonds क्या होते हैं, किसी न किसी कोलेट्रल फिजिकल एसेट के अगेंस्ट जो है सिक्योर्ड होते हैं। यानी कि लेट सपोज कल को अगर वो व्यक्ति जिसने बॉन्ड्स इशू किए हैं वो आपको रीपेमेंट करने में, रिडीम करने में, अ, जो है, अ, एक तरीके से, अ, कैपेबल नहीं हो पाता, तो जो भी सिक्योरिटी उसके अगेंस्ट में रखी गई है एज अ कोलेट्रल सिक्योरिटी उसको बेच करके आपको पैसा दे दिया जाएगा। तो सिक्योर्ड बाय द कोलेट्रल और फिजिकल एसेट, यानी कि कोई ना कोई कोलेट्रल या फिजिकल एसेट रखी गई है, उसके ऊपर जो है वो एसेट, अ, वो जो बॉन्ड्स है इशू किए गए हैं या लोन लिया, अ, एक तरीके से डेप्ट लिया गया है। Debenture are not secured, debentures जो है वो सिक्योर्ड नहीं होते, ठीक है, डिबेंचर्स जो है सिक्योर्ड नहीं होते। नेक्स्ट इज बॉन्ड्स क्या है, are generally issued by large corporation, financial institution and government agency for their long term capital requirements. अब बॉन्ड्स जो है वो यूजुअली किसके द्वारा इशू किए जाते हैं, लार्ज कॉरपोरेशन जो बड़ी कॉरपोरेशन है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो बहुत ही, अ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बड़ी है, या फिर गवर्नमेंट एजेंसीज, वो सारे जो हैं बॉन्ड्स इशू करते हैं लॉन्ग टर्म पैसा उठाने के लिए। वहीं जो है शॉर्ट टर्म के लिए जो है दूसरे आपके प्राइवेट कंपनीज जिनको थोड़े टाइम पीरियड के लिए कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है वो डिबेंचर्स इशू करते हैं। बॉन्ड्स की बात करें, so bond holders are given priority while repayment of a debentures holder during liquidation of the company. आपने देखा होगा जब हमने प्रेफरेंस एंड इक्विटी शेयर्स के बारे में पढ़ा था तो हमने देखा था कि जब भी कंपनी वाइंड अप होगी या फिर लिक्विडेट होगी या कोई भी सिचुएशन ऐसी आएगी जहाँ पे सबको रीपेमेंट करके अपना बोरिया बिस्तरा बांधने की जो है नौबत आ जाएगी, तो उस सिचुएशन में सबसे पहले जो होता है क्या किया जाता है, डिबें-, अपने डेप्ट पे किए जाते हैं, अपनी लाइबिलिटीज़ पे की जाती हैं, उसके बाद प्रेफरेंस शेयर को पेमेंट की जाती है, एंड then कुछ बचता है तो इक्विटी शेयर वालों को मिलता है, वरना वो अपना हा-, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाएंगे वाली सिचुएशन में चले जाते हैं बेचारे। बट अब वहाँ पे भी एक बात आती है कि भैया डिबेंचर्स को मिलेगा, डेप्ट को मिलेगा, लेकिन कौन से डेप्ट को पहले मिलेगा? क्या बॉन्ड्स और डिबेंचर्स, अगर किसी कंपनी ने बॉन्ड्स भी इशू कर रखे हैं और अपनी शॉर्ट टर्म की जो है, अ, रिक्वायरमेंट्स के लिए डिबेंचर्स भी इशू कर रखे हैं, तो वो सबसे पहले किसको पेमेंट करेंगे? यानी दोनों बच्चों में से पहले किसको जो है देखेंगे? तो सबसे पहले आप बॉन्ड वाले को देखोगे। क्यों? क्योंकि उसने आपको लंबे समय तक साथ देने के लिए आपको वादा किया हुआ है और आपको पूरी यकीन है कि ये लंबे समय तक साथ देने वाला था। तो अब कंपनी लिक्विडेट हो रही है तो सबसे पहले उस व्यक्ति को ध्यान रखना जो लंबे समय तक आपके साथ रहा है, चाहे जो है आपकी सिचुएशन कैसी भी रही हो। लेकिन जो व्यक्ति पहले से यही सोच के आया था कि भाई हम तो छो-, थोड़े, अ, दिन के मेहमान हैं, वन नाइट स्टैंड वाले लोग हैं, तो उन लोगों को आप बाद में देखना। तो पहले बॉन्ड्स वाले को पेमेंट करना, पहले बॉन्ड्स वाले को रीपेमेंट होगी एंड देन आफ्टर दैट उसको जो है किसको दिया जाएगा, डिबेंचर्स वालों को। Debenture and bonds both are डेप्ट इंस्ट्रूमेंट issue by the organisation, यानी डिबेंचर और बॉन्ड्स क्या है, दोनों ही डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इशू किए जाते हैं। सो ये था गाइज आज का हमारा टॉपिक जहाँ पे हमने डिस्कस किया अबाउट debentures एंड बॉन्ड्स, दोनों का डिफरेंस भी देखा, साथ ही साथ आई होप आपको इन दोनों का जो है मतलब भी पता चल ही गया होगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए take care of yourself and take care of your health.